गधों के बाद क्या अब बंदरों को शिकार बनाएगा चीन? आखिर चीन क्यों मांग रहा है एक लाख बंदर? वजह जानकर आप हो जाएंगे हैरान। देखिए स्पेशल रिपोर्ट और समझिए बेजुबान बंदर के साथ क्या करेगा चीन। चीन की नीयत और नजर से आज कौन वाकिफ नहीं है। उसकी नजर भले ही सही जगह जाए, लेकिन उसकी नीयत हमेशा खराब रहती है। वो कभी भारत के मित्रता के वादे तोड़ता है तो कभी पीठ पीछे खंजर चुभोने का काम करता है। वो चाहे कितने अच्छे वादे कर ले, उसकी नीयत में हमेशा फरेब रहता है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अभी हाल ही में चीन भारत के पड़ोसी देश श्रीलंका से बंदर खरीद रहा है, जिनकी संख्या एक दो नहीं बल्कि एक लाख है। अब इसके पीछे उसका मकसद क्या है यह हर कोई जानता है जो चीन की नीयत से वाकिफ है। लेकिन चीन ने एक लाख बंदर खरीदने के पीछे जो वजह बताई है उसके अनुसार वो इन्हें देश के एक हजार अलग-अलग चिड़ियाघरों में रखेगा। उसने अपनी इस मांग को पूरा कराने के लिए श्रीलंका के साथ तीन दौर की बातचीत पूरी कर ली है। श्रीलंका अभी भी पूरी तरह रेडी दिख रहा है। चीन को जो बंदर दिए जाएंगे वो विशेष टॉक मकाक प्रजाति के बंदर है। ऐसा माना जाता है इस प्रजाति के बंदर मुख्य रूप से श्रीलंका में ही पाए जाते हैं। वहीं चीन बंदरों पर खूब पैसा लुटाने को तैयार है। श्रीलंका के कृषि मंत्री महिंदा अमरवीरा ने बताया कि एक बंदर को पकड़ने में करीब पांच हजार श्रीलंकाई रुपए खर्च होते हैं। वहीं चीन प्रत्येक बंदर पर तीस से पचास हजार श्रीलंकाई रुपए खर्च करने को तैयार है। ये पैसा बंदरों को पकड़ने, उनकी जांच करने, उन्हें पिंजरों में रखने और फिर चीन लेकर जाने में खर्च होगा। लेकिन इन बंदरों की खरीद पर जानकार बताते हैं कि चीन में बंदर के पास मांस की बहुत मांग है और इसलिए चीन इतनी भारी मात्रा में अपने यहाँ पर बंदरों का आयात कर रहा है ताकि वो अपने यहाँ के निवासियों को बंदर का मीट दे सके। चीन एक लंबे समय से भारत का विरोधी रहा है। दुनिया विनाशक बीमारी कोरोना वायरस का जनक भी। वैसे भी भारत चीन जैसे अत्याचारी देश का मित्र कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि भारत में सभी जीवों के प्रति दया का भाव है, जो चीन में बेजुबानों को मारकर खाने का चलन है। ऐसा नहीं है कि चीन पहली बार किसी दूसरे देश से जानवर खरीद रहा हो, बल्कि इससे पहले भी कटोरा लिए पाकिस्तान से गधे खरीदने के मामले में सुर्खियों में आ चुका है, जिस गधे के खरीद फरोख्त को लेकर जानकार बताते हैं कि इस उपाय से पाकिस्तान को काफी मुनाफा हुआ था। गधे की खाल का चीन में काफी इस्तेमाल होता है। गधे की खाल से निकली हुई जेलेटिन का इस्तेमाल कई तरह की महंगी दवाइयों को बनाने में किया जाता है। ज्ञात है कि पाकिस्तान द्वारा चीन को गधे के निर्यात किए जाने की इस योजना को Khyber Pakhtunkhwa China sustainable donkey development programme नाम दिया गया। इसका मकसद चीन को गधे निर्यात करना और चीन में गधों की ब्रीडिंग के लिए मदद मुहैया कराना है। बताया जाता है कि एक गधे की खाल से पाकिस्तान को 18 से 20 हजार रुपए तक मिल जाते हैं।
चीन की आधिकारिक वेबसाइट ने इस बारे में जानकारी देते हुए लिखा है कि इस प्रस्तावित योजना के अंतर्गत गधों की संख्या को बढ़ाने का फैसला किया गया है। इस प्रोग्राम के तहत गधों की आबादी में इजाफा करने पर ध्यान दिया जाएगा ताकि चीन को होने वाले निर्यात में कमी ना आए। इससे गधे पालने वालों की आमदनी बढ़ेगी और प्रांत के कारोबारियों को भी फायदा होगा। वेबसाइट पर आगे लिखा गया है, इस प्रस्तावित योजना के द्वारा गधे पालने वाले समुदायों की सामाजिक आर्थिक स्थिति बेहतर होगी। हालांकि 2015 में पाकिस्तान ने गधों की खाल के निर्यात पर अस्थायी प्रतिबंध लगा दिया था, क्योंकि इस समय गधे की प्रजाति विलुप्त होने की श्रेणी में आ गई थी। Bureau report, PDN news.